YouTube channel parikshasahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए जो हम अपनी तैयारी कर रहे हैं UGC NET JRF की, हम library science की हम तैयारी कर रहे हैं। क्वेश्चन आपको करवाए जा रहे हैं संडे संडे टू संडे क्या आपको संडे टू संडे आपको ओल्ड पेपर आपको करवाए जा रहे हैं। संडे से संडे में आपको क्या मिलता है, ओल्ड पेपर की आपको क्लास मिलती है, जिसमें आपको एक पेपर आपका करवाया जाता है। जो आपका संडे में आपकी क्लास होती है वो आपकी क्या होती है, ओल्ड पेपर की आपकी क्लास होती है, ओल्ड पेपर आपको करवाया जाता है। तो ये आपको जो ओल्ड पेपर वाली क्लास है ये आपको संडे टू संडे मिलेगी। वैसे जो आपकी डेली आपकी जो क्लास चल रही है अब Monday to Saturday, Monday to Saturday जो आपकी क्लास है, मंडे टू सैटरडे आपकी सिलेबस वाइज, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। जो जो आपके सिलेबस में है उसी से क्या सिलेबस से सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन अब करवाए जा रहे हैं। तो जो क्लास आपको मिल रही है आपको तैयारी अपनी अच्छी करनी है तो आप अपनी जो क्लास आपको मिल रही है डेली वो क्लास आप कीजिए। और ओल्ड पेपर आप कर आपको परचेस करने हैं। ओल्ड पेपर ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए तो ओल्ड पेपर आप परचेस कर लीजिए। ओल्ड पेपर की कीमत क्या रखी गई है, इसमें आपको सौ रुपये आपको देने होंगे, सौ रुपये आपको पे करने होंगे, तब आपको इकतीस पेपर आपको मिलेंगे। कितने पेपर, थर्टी फर्स्ट पेपर आपके हैं जो दो हज़ार ग्यारह से लेके कब से कब तक, दो हज़ार ग्यारह से लेके आपको अब तक के सभी पेपर आपको एक जगह मिल जाएंगे, एक ही जगह आपको मिल जाएंगे। कीमत रखी गई है सौ रुपये, तो सौ रुपये में आपको दो हज़ार ग्यारह से अब तक के सभी पेपर आपको एक ही जगह मिल जाएंगे library science के। अगर आपको परचेस करने हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साइट का आप परचेस कर लीजिए। चलिए अब हम अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन फर्स्ट अब आपका, किस प्रकार के पुस्तकालयों में उपयोगकर्ताओं का सर्वेक्षण बहुत उपयोगी होता है? तो किस प्रकार के जो पुस्तकालय है उसमें उपयोगकर्ताओं का जो सर्वेक्षण होता है वो क्या होता है, बहुत उपयोगी आपका होता है। Option A in public library, सार्वजनिक पुस्तकालय में। Option B in university libraries, विश्वविद्यालय पुस्तकालयों में। ये option C in academic and special library, शैक्षणिक और विशेष प्रकार की पुस्तकालयों में। Option D in special libraries, विशेष प्रकार की पुस्तकालयों में। तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका है इसमें in academic and special library, शैक्षणिक और विशेष प्रकार की पुस्तकालयों में। तो इसका राइट आंसर क्या आपका, ऑप्शन सी। क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। इसमें आपका जो सार्वजनिक पुस्तकालय होता है वो भी आपका गलत होगा, यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी जो आपका विश्वविद्यालय पुस्तकालय भी आपका गलत होगा, और विशेष प्रकार की जो पुस्तकालय होगी वो भी आपका गलत आंसर होगा। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये आपका है सेकंड क्वेश्चन। दूसरा, देहरादून में स्थित अंधे और विकलांग के लिए पुस्तकालय यह किस प्रकार की पुस्तकालय है? जो देहरादून में स्थित है आपके अंधे और विकलांग के लिए जो पुस्तकालय है वो किस तरह की आपकी पुस्तकालय है? तो वो किस तरह की आपकी पुस्तकालय होगी? चलिए अब एक एक करके इसका ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन अब आपका ए पब्लिक लाइब्रेरीज, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो देहरादून में आपकी पुस्तकालय library जो आपकी सिचुएटेड है, स्थित है आपकी, वो अंधे और विकलांग के लिए जो पुस्तकालय वो किस तरह की आपकी पुस्तकालय आपकी है। सबसे पहले आपका ऑप्शन ए है पब्लिक लाइब्रेरीज, सार्वजनिक पुस्तकालय, वो एक तरह से पब्लिक library है, सार्वजनिक पुस्तकालय नहीं। ये आपका ऑप्शन है आपका क्या है, गलत answer. Option B special libraries, विशेष प्रकार की पुस्तकालय, क्या वो एक तरह की क्या है, विशेष प्रकार की आपकी पुस्तकालय है, ये आपका राइट है। चलिए अब नेक्स्ट ऑप्शन आपका सी है एकेडमिक library, शैक्षणिक पुस्तकालय, तो ये क्या वो एक तरह से आपकी शैक्षणिक पुस्तकालय, ये भी आपका गलत आंसर है। नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन डी है ब्लाइंड library, ब्लाइंड पुस्तकालय, तो अंधी जो पुस्तकालय आपका है ब्लाइंड पुस्तकालय, ये भी आपका गलत है। तो वो जो library आपके अंधे और विकलांग के लिए library है वो आपकी किस तरह की स्पेशल library आपकी है, विशेष प्रकार की क्या हो गया आपके पुस्तकालय है। तो क्वेश्चन सेकंड का क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन बी क्या होगा आपका राइट आंसर है, विशेष प्रकार की पुस्तकालय। कैसे पुस्तकालय वो आपकी विशेष प्रकार की आपकी पुस्तकालय है। तो क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन बी राइट आंसर है, ये आपका इंपॉर्टेंट भी आपका क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number third. Next question आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर ये आपका थर्ड है, किस प्रकार के पुस्तकालयों का उद्देश्य उपयोगकर्ताओं की अकादमिक और शोध संबंधी जरूरतों को बढ़ावा देना है? क्या देना है? बढ़ावा, यानी शोध संबंधी जो जरूरत होती है जो उसको क्या देना, बढ़ावा देना है। ऑप्शन ए पब्लिक library, तो बढ़ावा कौन देता है? जो पब्लिक library होती है आपकी सार्वजनिक जो पुस्तकालय वो बढ़ावा देती है, wrong answer. Option B college library, विद्यालय पुस्तकालय, कॉलेज library आपकी बढ़ावा नहीं देती, तो ऑप्शन बी भी क्या आपका गलत आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन है ऑप्शन सी स्पेशल library, विशेष प्रकार की वो पुस्तकालय होती है जो बढ़ावा देती है, ये भी आपका गलत आंसर होगा, जो आपकी बढ़ावा नहीं देती। तो बढ़ावा कौन देगी? बढ़ावा देती है आपकी ऑप्शन डी यूनिवर्सिटी library, विश्वविद्यालय पुस्तकालय, तो यही क्या आपकी बढ़ावा देती है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। तो यूनिवर्सिटी जो library आपकी है, विश्वविद्यालय जो पुस्तकालय है, ये आपका क्या देते हैं, अकेडमिक, जो आपकी अकेडमिक होती है यानी अकादमिक जो आपकी शैक्षणिक पुस्तकालय और शोध संबंधी, शोध यानी रिसर्च, रिसर्च जो आपकी है, रिसर्च रिलेटेड क्या करती है, जो ज़रूरत आपकी होती है उसे क्या देती है, बढ़ावा देती है, ज़रूरत को बढ़ावा आपका देती है। तो ऑप्शन यूनिवर्सिटी वो library है, विश्वविद्यालय पुस्तकालय आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number four. Next question आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर है, कॉलेज पुस्तकालय का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए। जो कॉलेज आपकी library है उसका जो मेन आपका मोटिव है वो क्या होना चाहिए। तो कॉलेज जो library है, कॉलेज लाइब्रेरीज का मेन जो मोटिव है, मेन मोटिव क्या होना चाहिए ये आपसे पूछा गया है। Option A promotion of researchers, promotion of researchers. Option B promote, यानी जो आपका प्रमोट क्या करना, प्रमोशन ऑफ रिसर्चर, जो आपके रिसर्चर्स हैं उन्हें प्रमोशन देना, ये प्रमोशन ऑफ रिसर्चर आपका है, तो ये आपका रॉन्ग आंसर है। Option B promote the reading habit of student, ये भी आपका रॉन्ग आंसर है। ऑप्शन सी आपका satisfy the entertainment needs of the student, option ये भी रॉन्ग आंसर है। ऑप्शन डी अब आपका support the teaching programme of the college, यानी सपोर्ट करना किसे, जो टीचिंग प्रोग्राम होते हैं आपके कॉलेज में, यानी कॉलेज में जो आपके टीचिंग प्रोग्राम होते हैं, कार्यक्रम जो आपके होते हैं टीचिंग से, उन्हें क्या करना, सपोर्ट करना। तो ये क्या आपका राइट आंसर आपका है, राइट आंसर है। तो क्वेश्चन फोर्थ का option D support the teaching programme of the college. तो पोल जो कॉलेज पुस्तकालय उसका जो मेन मोटिव होता है वो क्या होता है, जो टीचिंग कार्यक्रम आपके होते हैं उन्हें प्रमोट करना, उन्हें सपोर्ट करना, उन्हें क्या करना, सपोर्ट देना। तो ये क्या होता है, ये आपका कॉलेज library का आपका वर्क होता है, मेन मोटिव आपका होना चाहिए। तो क्वेश्चन फोर्थ का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number five. Next question अब आपका दिया गया है question number five. Question number five आपका है। तो क्वेश्चन फाइव में क्या आपका, क्वेश्चन फाइव में पूछा गया the library for the people of the people and by the people कहलाता है। तो जो आपका है क्वेश्चन फिफ्थ में the library for the people of the people and by the people जो है वो क्या कहलाता है, तो इसका क्या तात्पर्य आपका है। तो ये आपका है कि इसका ऑप्शन ए जनरल library, आपकी जो सामान्य पुस्तकालय है, ये आपका रॉन्ग आंसर है, सामान्य पुस्तकालय नहीं होगा। ऑप्शन बी पर्सनल library, व्यक्तिगत पुस्तकालय, ये भी रॉन्ग आंसर है। Option C pupil library, pupil पुस्तकालय, ये भी आपका रॉन्ग आंसर है। ऑप्शन डी आपका है पब्लिक library, पब्लिक पुस्तकालय क्या होगा आपका राइट आंसर आपका है। तो क्वेश्चन फाइव का राइट आंसर क्या होगा बच्चों, पब्लिक library. जो पब्लिक library का जो तात्पर्य है, जो इसका मीनिंग होता है, पब्लिक library का मीनिंग क्या आपका, पब्लिक लाइब्रेरी का जो मीनिंग है the library for the people of the people and by the people, यानी जो पुस्तकालय आपका है वो पीपल के जो आपका है पीपल के लिए आपकी है, ये इसका आपका है। तो कहलाता क्या आपका, ये आपकी एक तरह से पब्लिक लाइब्रेरी आपकी है, पुस्तकालय आपका है। तो ये आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर फाइव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number six. Next question अब आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका है। क्वेश्चन सिक्स में पूछा गया है पुस्तकालयों का सही वर्गीकरण या प्रकार क्या होगा। जो लाइब्रेरीज आपकी है, क्या है बच्चों, लाइब्रेरीज, लाइब्रेरीज आपकी है, तो लाइब्रेरीज का सही वर्गीकरण या फिर सही जो आपका क्लासिफिकेशन है, टाइप आपका है, क्लासिफिकेशन या टाइप जो आपका है, टाइप है वो कैसा है, क्या है, ये आपको बताना है। तो लाइब्रेरीज का जो एक तरह से आपका राइट वर्गीकरण या राइट क्लासिफिकेशन होता है, प्रकार आपका होता है, टाइप आपका होता है, वो कौन सा आपका है। चलिए अब एक एक करके इसमें ऑप्शन हम चेक करेंगे। ऑप्शन ए अब आपका public academic special, public academic special, academic को क्या कहा जाता है, शैक्षणिक आपका कहा जाता है। कई बार अकेडमिक का आपका अकेडमिक दिया जाता है, कई बार आपका अकेडमिक का शैक्षणिक आपको देखने को मिलेगा। ऑप्शन बी अब आपका है, ये आपका क्या होगा, ये आपका पब्लिक जो आपका है, ये क्या आपका राइट है। चलिए अब आगे अब देखते हैं पब्लिक, ऑप्शन बी में दिया गया आपका पब्लिक अकेडमिक पर्सनल, ये आपका गलत है। ऑप्शन सी आपका नेशनल, रीजनल एंड इंटरनेशनल, राष्ट्रीय, क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय, ये भी आपका गलत है। ऑप्शन डी आपका पब्लिक स्पेसिफिक एंड नेशनल, ये क्या आपका, ये भी आपका ऑप्शन डी भी आपका गलत होगा। तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका है public academic special. Question six का ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है पब्लिक अकेडमिक स्पेशल। तो जो लाइब्रेरीज का आपका राइट आपका क्लासिफिकेशन है वो आपका एक तो आपका पब्लिक होगा, दूसरा आपका अकेडमिक होगा, तीसरा क्या आपका स्पेशल। ये आपका क्या है, सही आपका क्लासिफिकेशन है। तो क्लासिफिकेशन का जो सही प्रकार है, सही आपका है वो कौन सा है, वो आपका है पब्लिक अकेडमिक स्पेशल। तो ऑप्शन ए क्या आपका राइट आंसर है क्वेश्चन सिक्स्थ का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number seven. Next question आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर सेवन। Question seven में है सार्वजनिक पुस्तकालय डैश का उपहार है। जो सार्वजनिक पुस्तकालय आपका है पब्लिक लाइब्रेरीज, क्या बच्चों पब्लिक जो आपकी लाइब्रेरीज है, पब्लिक लाइब्रेरीज आपकी है, पब्लिक लाइब्रेरीज का जो उपहार है वो कौन सा उपहार है, तो डैश का पब्लिक लाइब्रेरीज किसका उपहार है, डैश का उपहार यानी वो उपहार किसका है। एक एक करके अब हम इसमें देखेंगे। ऑप्शन ए अब आपका है डेमोक्रेसी, प्रजातंत्र, तो प्रजातंत्र का यानी डेमोक्रेसी का है ये आपका ठीक है, राइट आंसर है। ऑप्शन बी अब आपका है द इंग्लिश, ऑप्शन बी क्या आपका द इंग्लिश, ये आपका द इंग्लिश आपका दिया गया, ये आपका क्या है, गलत है। ऑप्शन सी आपका है कांग्रेस पार्टी, ऑप्शन सी आपका कांग्रेस पार्टी है, ये भी आपका रॉन्ग आंसर है। ऑप्शन डी आपका दिया गया किंगशिप राजशाही। तो बताइए जो बच्चों पब्लिक लाइब्रेरी जो उपहार है वो किसका है, वो आपका डेमोक्रेसी प्रजातंत्र का एक उपहार आपका है। तो जो पब्लिक लाइब्रेरीज आपकी होती है वो प्रजातंत्र का क्या है, आपका एक उपहार है। तो क्वेश्चन सेवन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए है, डेमोक्रेसी प्रजातंत्र जो होगा इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन क्या होगा, नेक्स्ट अब आपका है क्वेश्चन नंबर एट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर एट है, अनौपचारिक आत्मशिक्षा किस तरह के पुस्तकालयों में संभव है। तो जो अनौपचारिक आत्मशिक्षा है वो किस तरह की जो पुस्तकालय उसमें संभव है। ऑप्शन ए पब्लिक लाइब्रेरी सार्वजनिक पुस्तकालय, ऑप्शन बी ऑप्शन बी अब आपका नेशनल लाइब्रेरी राष्ट्रीय पुस्तकालय, ऑप्शन सी स्कूल लाइब्रेरीज विद्यालय पुस्तकालय, option D college libraries college पुस्तकालय। तो राइट आंसर क्या होगा, पब्लिक लाइब्रेरी सार्वजनिक पुस्तकालय। क्वेश्चन एट का ऑप्शन ए पब्लिक लाइब्रेरीज। अनौपचारिक जो आपका आत्मशिक्षा किस तरह के जो पुस्तकालयों में संभव है वो आपका पब्लिक लाइब्रेरीज या सार्वजनिक पुस्तकालयों में आपका संभव है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number nine. Next question क्या होगा आपका, question number nine. Question number nine है अब क्वेश्चन नाइन में है, विस्तार सेवा इनमें से किसकी एक विशेषता है। जो विस्तार की जो सेवा है वो इनमें से कौन सी आपकी एक विशेषताएं है। ऑप्शन ए यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी विश्वविद्यालय पुस्तकालय, ये आपका गलत है। Option B college library college पुस्तकालय, ये भी आपका गलत होगा। ऑप्शन सी पब्लिक लाइब्रेरी सार्वजनिक पुस्तकालय, ये आपका राइट आंसर है। तो विस्तार की जो सेवा है वो एक विशेषता किसकी है, पब्लिक लाइब्रेरी की, सार्वजनिक पुस्तकालय की। Option D all the library सभी प्रकार के पुस्तकालय, ये भी आपका गलत है। तो वो आपकी जो विशेषता है किसकी विशेषता है, पब्लिक लाइब्रेरी की, सार्वजनिक पुस्तकालय की। तो ऑप्शन सी क्या होगा इसका राइट आंसर आपका है। तो पुस्तकालय जो विस्तार सेवा है, पुस्तकालय जो आपकी है विस्तार सेवा, विस्तार कार्य को उन क्या करती है, जो आपकी गतिविधि होती है उनके रूप को क्या करती है, परिभाषित आपकी करती है। तो इसका जो राइट आंसर आपका है सार्वजनिक पुस्तकालय पब्लिक लाइब्रेरीज इसका राइट आंसर है, पब्लिक लाइब्रेरीज इसका राइट आंसर होगा। विस्तार सेवा में आपका क्या क्या आता है, जैसे विस्तार जो सेवा होती है उसमें आपकी क्या होती है, मोबाइल की सर्विस होती है। किसकी सर्विस, मोबाइल सर्विस आपकी होती है, मोबाइल सर्विस आपकी होगी, मोबाइल सर्विस होती है। बुक बाय मेल, बुक क्या है आप, बुक बाय मेल, तो मेल के द्वारा आप बुक को क्या कर सकते हैं, भेज सकते हैं। टेलीफोन, टेलीफोन आपका हो गया, क्या हो गया? टेलीफोन आपका होता है। बुक फेयर, बुक फेयर आपका होगा, बुक फेयर होता है। और आपका एग्जीबिशन, एग्जीबिशन आपका होता है, एग्जीबिशन आपका। फिर क्या है आपका? लाइब्रेरी टूर आपका होता है, लाइब्रेरी का आपका टूर आपका होता है। तो ये सभी क्या आपका इसमें आपका जो विस्तार सेवा में आपका आता है, विस्तार यानी जो आपकी <clears throat> विस्तार जो सेवा होती है इसमें आपका मोबाइल सर्विस में आपका होता है, बुक बाय मेल होती है टेलीफोन से, और बुक फेयर आपका है, एग्जीबिशन हो गया, और लाइब्रेरी टूर आपका होता है। तो ये सभी क्या आपका इसमें आता है। तो इसकी जो आपकी है मैक कोलविन ने क्या की थी? पाठकों की संख्या और काम की मात्रा बढ़ाई थी, बढ़ाई थी। तो अधिक लोगों के लिए क्या क्या उपयोगी बनाया था? किसने बनाया था? ये आपका मैक कोलविन ने बनाया था। किसने? मैक कोलविन ने आपका बनाया था। तो मैक कोलविन वो है, मैक कोलविन ने जो पाठकों की जो संख्या थी उसे पाठकों की संख्या काम की मात्रा बढ़ाने के लिए बाद में क्या किया था? पुस्तकालय जो लाइब्रेरी आपकी थी अधिक जो लोग थे उनके लिए उपयोगी बनाने के रूप में इसे मनाया गया था। तो मैक कोलविन ने, मैक कोलविन ने ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में आपका बनाया था। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है? पब्लिक लाइब्रेरी, सार्वजनिक पुस्तकालय। चलिए अब नेक्स्ट, अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर टेन, दसवां क्वेश्चन है अब आपका, भारत में पुस्तकालय आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो जो भारत में जो लाइब्रेरी आंदोलन आपका था वो कब आपका स्टार्ट किया गया था, कौन सी ईयर में आपका स्टार्ट किया गया था, कौन सा आंदोलन जो पुस्तकालय आंदोलन आपका है, तो ये कब आपका स्टार्ट किया गया था? ऑप्शन ए नाइनटीन हंड्रेड उन्नीस सौ, option B nineteen zero five, option C nineteen ten और ऑप्शन डी नाइनटीन फिफ्टीन। तो कब आपका स्टार्ट किया गया था आंदोलन की अगर हम बात करें तो सियाजी राव जो गायकवाड़ थे, कौन? जो आपके सियाजी राव गायकवाड़ है, सियाजी राव गायकवाड़ जो आपके है, सियाजी राव गायकवाड़, जो सियाजी राव गायकवाड़ आपके हैं तृतीय, सियाजी राव गायकवाड़ कौन से? तृतीय वाले। तो ये क्या थे? बड़ौदा के महाराज थे। कहाँ के महाराज थे? बड़ौदा के आपके महाराज थे, बड़ौदा के महाराज थे। तो इन्होंने क्या किया था? उन्नीस सौ दस में, उन्नीस सौ दस में, उन्नीस सौ दस में जो बड़ौदा के महाराज थे, इन्होंने उन्नीस सौ दस में जो आपकी भारत में जो आपकी सार्वजनिक जो पुस्तकालय प्रणाली थी, जो आंदोलन की शुरुआत आपकी की थी। और निश्चित तौर से क्या किया था, भारत में आधुनिक प्रणाली के विकास का श्रेय उन्हें जाता है। किसे जाता है? ये आपका सयाजी राव गायकवाड़ को जाता है। उन्होंने क्या किया था, इन्होंने अपने जो स्टेट था उसमें पुस्तकालय विभाग की भी स्थापना की थी। कब? 1910 में। जो मेलविल डेवी के शिष्य थे डब्ल्यू ए बोर्डन को प्रथम पूर्णकालिक राज्य पुस्तकालय निर्देशक के तौर पर भी नियुक्त अपने किया था। तो जो आपके हैं सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय थे, ये जो बड़ौदा के आपके महाराज थे। 1910 में, कब? 1910 में आपका पुस्तकालय आंदोलन आपका स्टार्ट किया गया था। 1910 में पुस्तकालय आंदोलन क्या किया गया था, स्टार्ट किया गया था, शुरू आपका किया गया था पुस्तकालय आंदोलन। पुस्तकालय आंदोलन स्टार्ट किया गया था 1910 में, शुरू आपका किया गया था। फिर आगे अब आपका है जो <clears throat> क्वेश्चन टेन में, इसमें आपसे आगे जो आपका था 1910 में ही, 1910 में क्या किया था इन्होंने, अपना जो राज्य था, स्टेट आपका इनका था, इस स्टेट में इन्होंने library की स्थापना की थी। तो library की स्थापना की थी किसने? जो आपके सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय थे, अपने राज्य में library की स्थापना की थी। कब? 1910 में। 1910 में जो आपके मेलविल डेवी के शिष्य थे, किसके? मेलविल डेवी के आपके शिष्य थे। मेलविल जो आपका डेवी है उनके शिष्य थे। तो मेलविल डेवी के शिष्य, मेलविल डेवी के शिष्य थे आपके W A Borden, W A Borden. तो शिष्य कौन थे? W A Borden. W A Borden को क्या किया था इन्होंने? प्रथम, पहला जो आपका पूर्णकालिक राज्य, पूर्णकालिक राज्य, पूर्णकालिक राज्य पुस्तकालय निदेशक के तौर पर, पुस्तकालय निदेशक के तौर पर इन्हें नियुक्त किया था। तो डब्ल्यू ए बोर्डन को पुस्तकालय निदेशक के तौर पर नियुक्त किया था। पुस्तकालय निदेशक के तौर पर आपका क्या क्या था, निदेशक किसे बनाया गया? पुस्तकालय निदेशक बनाया गया था डब्ल्यू ए बोर्डन में। डब्ल्यू ए बोर्डन को 1910 में किसने? जो आपके सयाजी राव गायकवाड़ थे। कौन थे? सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय, सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय, ये आपके हैं तृतीय वाले, थर्ड वाले यानी तृतीय वाले, जिन्होंने 1910 में पुस्तकालय आंदोलन जो आपका था 1910 में ये आपका स्टार्ट किया गया था। इन्होंने अपने स्टेट में पुस्तकालय आपका खोला था, स्थापना की थी 1910 में। और जो आपके मेलविल डेवी के आपके शिष्य है, कौन? जो मेलविल डेवी के शिष्य थे वो थे आपके डब्ल्यू ए बोर्डन। इन्हें क्या किया था? पुस्तकालय निदेशक के तौर पर भी नियुक्त किया था। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन टेन का राइट आंसर क्या आपका?
इसमें स्टार्टिंग आपका पूछा गया था आंदोलन, ऑप्शन है आपका 1900 दिया गया जो कि आपका रॉन्ग आंसर है। ऑप्शन बी आपका दिया गया 1905 जो कि गलत है। ऑप्शन सी है आपका 1910 1910, ये आपका राइट आंसर है। तो आंदोलन जो आपका स्टार्ट हुआ था कब हुआ था? 1910 में होता। और लास्ट आपका ऑप्शन डी है 1915, यह भी आपका गलत आंसर आपका है। तो राइट आंसर क्या आपका? राइट आंसर आपका इसमें 1910 है। 1910 में ही आपका क्या हुआ था? आंदोलन आपका शुरू किया गया था लाइब्रेरी का। तो इंडिया में जो लाइब्रेरी आंदोलन आपका स्टार्ट हुआ था वो 1910 में आपका स्टार्ट हुआ था। तो अब जो थे आपके सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय, ये आपके क्या थे? बड़ौदा के महाराज थे। और बड़ौदा में इन्होंने क्या किया था 1910 में? बड़ौदा में, बड़ौदा में क्या किया था इन्होंने 1910 में बड़ौदा राज्य में, बड़ौदा में इन्होंने अपने स्टेट यानी बड़ौदा राज्य में क्या किया था? लाइब्रेरी की स्थापना की थी। कब? 1910 में। और जो आपके मेलविल डेवी है उन्हीं का एक शिष्य था डब्ल्यू ए बोर्डन, उन्हें पुस्तकालय निदेशक के तौर पर चुना था। तो किसे? जो पहले आपके थे, पहले, पहले पुस्तकालय निदेशक थे लाइब्रेरी के 1910 में जो बड़ौदा में थी, इसका जो निदेशक थे वो कौन थे? डब्ल्यू ए बोर्डन, जो कि आपके मेलविल डेवी के आपके एक शिष्य थे। तो मेलविल डेवी के अगर शिष्य का आपको पूछने लगे तो मेलविल डेवी का शिष्य कौन था? डब्ल्यू ए बोर्डन था मेलविल डेवी का शिष्य। और डब्ल्यू ए बोर्डन के अगर गुरु थे तो वो कौन थे? मेलविल डेवी थे। इन्हें डब्ल्यू ए बोर्डन को कि कौन से पद के लिए चुना गया था? यह आपका था पुस्तकालय निदेशक के लिए इन्हें चुना गया था। तो पहले पुस्तकालय निदेशक आपके थे डब्ल्यू ए बोर्डन, बड़ौदा राज्य में जो सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय के द्वारा चुने गए थे, चुने गए थे। तो क्वेश्चन 10 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी है, 1910 इसका राइट आंसर है। चलिए, आपको क्लास कैसी लग रही है कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। Thank you.